Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ लहसुन, धनिया और हरी मिर्च की यह ज़बरदस्त चटनी। यह चटनी खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी होती ही है, उसके अलावा इसकी एक खासियत है कि आप इसे फ्रिज में हफ्ते दस दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं किसी एयरटाइट डिब्बे में भरकर। तो आइए अब बिना कोई देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है एक कटोरी हरी मिर्च, जिसको कि मैंने इस तरह से रफली कट कर लिया है। और उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी लहसुन। हमें हरी मिर्च और लहसुन दोनों की क्वांटिटी इक्वल लेना है, लेकिन अगर आप ज़्यादा तीखा नहीं खाते हैं तो आप हरी मिर्च की क्वांटिटी लहसुन से थोड़ी कम कर सकते हैं। और मैंने लिया है ये फ्रेश हरा धनिया, जिसको कि मैंने इस तरह से बिल्कुल बारीक कट कर लिया है। अब हम हरी मिर्च और लहसुन दोनों को भी इस तरह से मशीन में चॉप करेंगे। आप जहाँ तक हो सके मिक्सर का यूज़ ना करें, मिक्सर में इस चटनी का बिल्कुल बारीक पेस्ट बन जाएगा जो कि इतनी अच्छी नहीं लगेगी। आपके पास किसी भी तरह की चॉपर मशीन हो, आप इसमें इस तरह से चॉप कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने लहसुन और हरी मिर्च दोनों को इस तरह से पीस लिया है। इसमें थोड़ा मोटा मोटा पिसाता है, हमें वही चाहिए। मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच oil गर्म होने के लिए रख दिया है। इस चटनी में oil थोड़ा सा ज़्यादा लगता है क्योंकि ये चटनी बहुत जल्दी नीचे चिपकने लगती है। हम oil को अच्छे से हीट होने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ये एक टेबलस्पून जीरा। जीरे को हमें अच्छे से क्रश करते हुए डालना है। देखिए हमारे जीरे में तड़का आ चुका है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे ये लहसुन और हरी मिर्च। हमें गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है। अब पाँच से सात मिनट तक हम इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। ट्रस्ट मी, अगर आप एक बार ये चटनी बना लेंगे तो आप आए दिन इस चटनी को बनाना चाहेंगे। ये चटनी इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये देखिए हमारी चटनी को पकते हुए लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे एक बार और अच्छे से हिला लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये एक टेबलस्पून नमक। नमक डालने के बाद अब हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि पाँच मिनट हो चुके हैं इसे पकते हुए। अब हमें इसे कंटिन्यू हिलाते हुए लगभग चार से पाँच मिनट और पकाना है। अब हमें कंटिन्यू इसे इसलिए हिलाना है क्योंकि अब यह नीचे चिपकने लगेगी। हमारी चटनी ऑलमोस्ट पक चुकी है, मुश्किल से एक से दो मिनट ही हमें इसे और पकाना है।
ये देखिए, आप देख सकते हैं हमारी हरी मिर्च और लहसुन का कलर काफ़ी चेंज हो गया है, ये ब्राउन दिखाई देने लगा है। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये वन थर्ड स्पून हल्दी पाउडर। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, मुश्किल से दो मिनट और पकाना है और इसे कंटिन्यू हिलाते रहना है। ये देखिए, इससे एक से दो मिनट हो चुके हैं धनिया डालने के बाद। हमारी चटनी बनकर बिल्कुल कंप्लीट है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। मैं आपको दिखा देती हूँ कि हमारी चटनी कैसी बनी है। ये देखिए, लग रही है ना परफेक्ट। अब हम जल्दी से इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। I hope आपको मेरी ये चटनी पसंद आई होगी। प्लीज़ आप मेरी इस चटनी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरे इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपको मेरी अदर रेसिपीज़ की लिंक मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.